Okay then, so lights, camera rolling and action का टाइम आ गया है SCMPE के पेपर के लिए। ऑलराइट गाइस, सो यहाँ पे सबसे पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं कि तीन क्वेश्चन जो मैंने अभी सिलेक्ट किए हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, प्लीज, uh, खाली उन पे रिलाई नहीं करना है, इसीलिए मैंने खाली तीन क्वेश्चन लिए हैं कि आ गए तो ठीक। देखो last time if you remember that, uh, मैंने प्रिडिक्ट किया था कि ओलिगोपॉली से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा एंड एज इट इज वही क्वेश्चन आ गया। सो, एक गट फीलिंग, एक, uh, बोलते हैं ना, अगर मैं पेपर सेट करता देन इन दैट केस कौन सा क्वेश्चन पूछता, तो stepping in the shoes of that examiner वाला जो सिस्टम है वो मैं करके मैंने तीन क्वेश्चंस मेरे हिसाब से सेट किए हैं, वो मैं आप लोग को अभी डिस्कस करूंगा, वो बराबर से कर लेना। आया तो ठीक, नहीं आया तो भी ठीक, तो प्लीज उसके ऊपर रिलाई मत करना। और फोन करके कल मुझे मत बोलना कि सर आपने तो इतना बड़ा था, तीन क्वेश्चन आएगा, आया ही नहीं। तो भाई मैं ऐसा कोई प्रिडिक्शन <laughs> नहीं कर रहा हूँ कि एग्जाम में आने ही वाला है, बट मुझे गट फीलिंग से लगता है कि यस, ये if I was the paper setter तो आना चाहिए। सो ये तीन क्वेश्चन बराबर से कर लेना। तो सर सस्पेंस छोड़ो और बताओ जल्दी, वो भी बता रहा हूं मैं। अगेन आया तो ठीक, नहीं आया तो भी प्लीज एग्जाम के बाद इससे रिलेटेड कोई डिस्कशन मत करना। ओके, सेकेंड चीज के भाई अब थोड़ा सा आप लोग प्लीज काम रहो, क्योंकि मैं अभी you know खाना खा के जस्ट मेरी आंख लग गई एंड मैं ऑलमोस्ट हाफ एन आवर के लिए सो गया था, तो मुझे उतने टाइम में अप्रोक्सीमेटली 200 प्लस व्हाट्सएप्स आ गए कि सर ये डाउट है, ये है, सर टेंशन हो रहा है। तो वो सब चीज अभी मत, जस्ट काम डाउन, जो किया है वो अच्छी तरह से किया है एंड स्टे सेटल्ड। अभी भी मैं बोल रहा हूँ जो भी आपने किया है सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर्ड है और अब उसी की जीत होगी जो यहां से स्ट्रांग रहने वाला है, राइट? बिकॉज सबकी हालत, मैं अभी बोल रहा हूँ आपको, आधे घंटे में मेरे पास 200 व्हाट्सएप आ गए, तो you can just imagine. And continuously WhatsApp चालू ही है मेरे, कितनों को मैं रिप्लाई कर पा रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ, एकदम हैपहैज़र्ड सिचुएशन में हूं मैं। सो सिंपल बात है कि obviously everybody is going through those butterflies. मैं खुद, अ, कहीं ना कहीं वो फील कर पा रहा हूँ, so I, I can imagine what you are going through. So don't worry at all, everything will be good in the right spirit and अच्छी तरह से अपन लोग उसको करके आएंगे। अब आ जाते हैं PREDICTIONS के ऊपर। So here are they. Okay, so पहला जो मेरे को लग रहा है आने वाला है that is modern business environment का जो गेन शेयरिंग अरेंजमेंट वाला क्वेश्चन है, वो आइडियली मैंने 5 टू 6 मार्क के लिए पूछा होता अगर एग्जामिनर मैं होता तो। या फिर बजटरी कंट्रोल का एक क्वेश्चन है, adaptive principles of budgetary, uh, beyond budgeting, leadership principles, COVAT P मैंने उसका शॉर्ट फॉर्म दिया है और आरटीपी 3। सो वो वाला एक क्वेश्चन है, आप लोग कर लेना बराबर से, एंड थोड़ा ट्रिकी है वो, सो करके जाओगे तो ही अटेम्प्ट कर पाओगे। एंड स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का ये बार मुझे लग रहा है कि एक थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है, factors to be considered when investigating variance. So let's see whether it comes और नॉट। जैसा मैंने बोला आया तो ठीक, नहीं आया तो भी Please pardon me because मेरे को ऐसा लगता है कि ये तीन में से कुछ आना चाहिए और आ गया तो याद कर लेना मेरा चेहरा और अच्छी तरह से उसको अटेम्प्ट करके आना, so that we can get the best marks possible. बाकी स्टे काम गाइज, हो जाएगा अच्छी तरह से। अच्छा मेहनत किया है अपन लोग ने थ्योरी के ऊपर, प्रैक्टिकल के ऊपर, केस स्टडीज जैसा मैंने बोला कि सेकंड लास्ट या लास्ट अटेम्प्ट करना, जो भी नॉलेज है केस स्टडीज में वो पुटअप करके आ जाना बेसिकली, ठीक है ना। तो उसका केस स्टडीज नहीं हुआ है आपका तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, because any which case अपन सेकंड लास्ट या लास्ट क्वेश्चन उसको अटेम्प्ट करने वाले हैं। तो जब वो उस, उस लेवल पे पहुंचेंगे, से फॉर एग्जाम्पल मेरे पास थर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स बाकी है वो केस स्टडी अटेम्प्ट करने को, तब तक मेरा बाकी का चीज हो गया रहेगा। आई एम श्योर आप लोग फोर्टी तब तक क्रॉस कर चुके होंगे अपने हेड में। सो, एकदम आराम से कामली जितना हो सकता है, जितना नॉलेज है उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट, उस पर्टिकुलर केस स्टडी के बारे में, वो पुटअप करके आ जाना and things will all be well, ठीक है। चलो guys, I am sure every minute is important for you. Keep on revising. जो अभी आपके पास, अ, दस घंटे बारह घंटे है, कीप ऑन रिवाइजिंग, स्लीप अच्छी लेना, ठीक है ना। अगर मुझे आप पूछो कि सर कितने आवर्स की स्लीप लेनी चाहिए, तो please six to seven hours की स्लीप लेना, एक घंटा कम पढ़ लेना चलेगा, बट प्लीज स्लीप बराबर लेना, so that you are fresh, your mind is fresh to give the best in the examination. So keep that in mind also. Around eleven thirty को सो जाओ, मॉर्निंग फाइव थर्टी सिक्स थर्टी को उठो एंड देन एक फ्लो में अच्छी तरह से पेपर लिख के आना, ठीक है। All the very best, butterflies in my stomach as well. मेरा आई डोंट नो, कल शायद बॉम्बे के कोई सेंटर में मैं पहुंच जाऊं स्टूडेंट्स को मिलने के लिए, इतनी मेरे में भी एंग्जाइटी फिलहाल हो रही है, या मन कर रहा है मैं भी पेपर लिखूं, आप लोग के साथ वो फील करो the excitement of giving a CA final costing examination. चलो guys, hasta la vista, do well, stay calm, all is well, all is well. चलो बाय बाय।